Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Manish Gupta and you're watching BSCG lectures. तो गाइज एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Solved Assignment के साथ। यानी आज हम आप सभी के लिए Solved Assignment लेकर आए हैं जो कि आपका BBYCT 131 course code का है, जो कि आपके कोर्स का टाइटल है Biodiversity Microbes Algae Fungi and Archegoniates, जिसकी हम क्लास भी कई बार ले चुके हैं। तो then guys बहुत सारे बच्चों का डिमांड भी था कि sir BBYCT 131 का और भी बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं जिनका डिमांड है जो कि अभी तक हम फुलफिल नहीं कर पाए हैं, और बहुत सारे यूट्यूब चैनल पर ये सारी जो आपकी क्या कहते हैं ये जो Assignment जो आपकी स्क्रीन में शो हो रही है ये अपलोड भी कर दिए गए हैं। तो खैर कोई बात नहीं, हम थोड़ा सा लेट हो गए हैं, बट जिन बच्चों ने स्टूडेंट्स ने अभी तक नहीं बनाया है ये वाला Assignment, तो then यहाँ से आप बना सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है, बिल्कुल आराम से बनाइए, यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो then बात कर ले हम वैलिडिटी की, तो वैलिडिटी जनवरी 2023 से लेकर दिसंबर 2023, जैसा कि मैं बार बार बताता हूँ, जून 2022 वाले हों या दिसंबर 2022 वाले बच्चे हों, ये दोनों ही Assignment को बना सकते हैं। Then बात करें इस वीडियो को हमने दो पार्ट में अपलोड करने वाले हैं, यानी पार्ट वन हमारा ये रहा। देखिए पार्ट ए और बी वाला इसमें कोई सिस्टम नहीं है, पूरा का पूरा इसमें question paper में आपको मिलेगा टेन क्वेश्चन और सारा एक मतलब लगातार करना होगा आपको। तो then इसको हमने जस्ट पार्ट वन और पार्ट टू में डालेंगे। आज हम पार्ट वन अपलोड कर रहे हैं, then next day हम पार्ट टू को भी अपलोड कर देंगे। Then उसके बाद आप हमारे Telegram Channel पर भी फॉलो कर सकते हैं at the rate bio lecturer, क्योंकि आपको जो इस वीडियो से रिलेटेड जो पीपीटी है या मैं बात करूं Pdf है, आपको इसी चैनल पर मिलने वाला है हमारे Telegram Channel पर। तो फटाफट जाइए हमारे लिंक में, जो लिंक है उसको दबाइए, then उसके बाद वहाँ पे बायो लेक्चरर को भी जाके सब्सक्राइब करिए, ठीक है। बहुत सारे बच्चे हमारे ज्वाइन हो चुके हैं, आप भी ज्वाइन करिए फटाफट, ठीक है। तो वीडियो को शुरुआत करने से पहले फटाफट हमारे चैनल को जाके सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे videos की जो नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए। Then दिखाता हूं आपको मैं यहाँ पे देखिए क्या है, यहाँ पे आपका जैसे कि मैंने बता दिया है बैचलर डिग्री प्रोग्राम का आपका Assignment है, जिसमें कि आपका Biodiversity Microbes Algae Fungi and Archegoniates का बनाने वाले हैं। Then validity मैंने बता दी एक जनवरी 2023 से लेकर इकतीस दिसंबर 2023 तक ये वैलिड Assignment रहने वाला है। Then बात करें हम Assignment के क्वेश्चंस की, तो यहाँ पे हमारे असाइनमेंट्स के कुछ क्वेश्चंस हैं, जस्ट उसे हम डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपको किसी भी तरह का डाउट ना रहे मन में, ठीक है। देखिए यह कोर्स कोड जो है आपका BBYCT 131 है, Assignment कोड आपका होगा BBYCT 131/TMS/2023। Then maximum marks जो है आपका 100 नंबर का होने वाला है, यानी आप टोटल 10 क्वेश्चंस आप कंप्लीट करते हैं तो then आपको 100 मार्क्स मिलने वाले हैं, ठीक है। जस्ट यहाँ पे आपको करना है, यहाँ पे जो आंसर्स मैं बताऊंगा उसको आपको जस्ट अपने Assignment में लिखने की कोशिश करनी है। सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने हैं और जिस, जितने भी क्वेश्चंस हैं उसके सारे जो नंबर है इंडिकेट उसके सामने कर दिए गए हैं। जैसे कि अगर हम क्वेश्चन नंबर वन की बात करें, इसमें कह रहा है describe the structure of TMV, यानी टोबैको मोज़ेक वायरस जो है उसमें क्या है, लेबल डायग्राम के हेल्प से आपको डिस्क्राइब करना है। देन उसके बाद दूसरा क्वेश्चन इसी में, पहला में ही आपका बी जो पार्ट है इसमें लिखा है write a brief on the mechanism of a conjugation of in bacteria. ठीक है, तो कंजुगेशन बैक्टीरिया मतलब बैक्टीरिया के अंदर कंजुगेशन कैसे होता है उस प्रोसेस को भी आपको ब्रीफली डिस्क्राइब करना है, मैकेनिज्म को बताना है। तो इसमें आपको क्या है, एक क्वेश्चन पे आपको पाँच नंबर मिलेगा, दो क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे तो टेन नंबर आपको मिलने वाला है। तो इसी प्रकार से हमारे पाँचों क्वेश्चन से इनके हम आंसर सब देखने जा रहे हैं। चलिए देखते हैं आंसर इनके। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन जो है आपका, यहाँ पे, यहाँ पे क्या मैंने बताया था, जैसे कि यहाँ पे डिस्क्राइब करना है क्या इनका टीएमवी का स्ट्रक्चर, यानी टबैको मोज़ेक वायरस जो है आपका, उसका स्ट्रक्चर आपको डिफाइन करना है किसकी हेल्प से, तो लेबल डायग्राम की हेल्प से आपको डिस्क्राइब करना है। दूसरा आपका क्या है, ब्रीफ नोट लिखना है mechanism of conjugation in bacteria. ठीक है, तो देन दोनों को अटेम्प्ट करेंगे टेन मार्क्स मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे आंसर्स को लिखा है। ये आपका जो ब्लू कलर में होगा ये आपके क्वेश्चंस होने वाले हैं, और ये जो ब्लैक कलर में मैंने आंसर लिखा है, उल्टा हो गया ना थोड़ा, खैर कोई बात नहीं, आप जब लिखेंगे तो आपको ब्लैक कलर में आपको क्वेश्चन लिखना है और ब्लू कलर में आपको आंसर्स लिखने हैं। देन कोई आप फालतू के कलर वगैरह मतलब सजाने वजाने के लिए इस्तेमाल ना करें, बिल्कुल एक क्लासिक ढंग से जेन्युइन तरीके से अच्छी अच्छी राइटिंग में, एक राइटिंग में Assignment बनाने की कोशिश करिए, क्योंकि अच्छा मार्क्स सिर्फ और सिर्फ आंसर राइटिंग से नहीं मिलेगा आपको, सामने वाले जो चेकर हैं उनको समझ में भी आना चाहिए। ठीक है, ये बात का भी ध्यान रखेंगे आप। अगर आपकी राइटिंग अगर सामने वाले को समझ में नहीं आ रही है तो मार्क्स आपको कुछ भी दे दिए जा सकते हैं। बाकी Assignment की बात करूँ तो सभी को ठीक-ठाक मार्क्स मिल जाते हैं, ऐसा कोई भी बच्चा नहीं है जिसके 50 नंबर या 40 नंबर या 30 नंबर आ रहे हों। ठीक है, जो Assignment ना बनाए या फिर क्या कहते हैं Assignment को बहुत ही बुरी तरीके से रिप्रेजेंट करता है उन्हीं के गंदे मार्क्स आ सकते हैं। बाकी अगर मैं बात करूं सभी के मार्क्स अच्छे खासे आते हैं और कोई भी माइनर सी मिस्टेक्स पे आपका Assignment रिजेक्ट नहीं होता है। बहुत से यूट्यूबर वाले मतलब इतने सारे क्या कहते हैं आपके इस कारण रिजेक्ट हो जाता है, इस कारण रिजेक्ट हो जाता है, ऐसा कुछ भी नहीं है गाइस। रिजेक्ट बहुत ही माइनर कारण से आपका Assignment रिजेक्ट नहीं होने वाला है। तो छोटी-छोटी गलतियों को पे मतलब एक तरीके से आप टेंशन ना ले कि आपका Assignment रिजेक्ट हो जाए, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। बट हाँ, ध्यान रखिए कि आपका जो Assignment जो आप बना रहे हैं उसको बिल्कुल एकदम परफेक्ट रखने की कोशिश करेंगे आप। ठीक है, अगर आप अपना परफेक्ट करके चलते हैं Assignment तो देन आपको फुल मार्क्स मिल सकते हैं। ठीक है, ये मैं सही सच बोल रहा हूँ आपको। आपको अगर चाहिए अच्छे मार्क्स तो आपको बिल्कुल अच्छे से परफेक्ट तरीके से बनाना है Assignment. तो देन यहाँ पे टबैको मोज़ेक वायरस के लेबल डायग्राम के साथ हमने डिस्क्राइब करा है, लेबल डायग्राम पीछे है। देन यहाँ पे आपको पूरा का पूरा आंसर लिखना है। यहाँ पे देखिए कैप्सिड हो गया, ये सारा जो भी है हमने पूरा का पूरा यहाँ पे लिखा है। ठीक है, देन उसके बाद हम नेक्स्ट पेज पे आते हैं। तो नेक्स्ट पेज में आपको ये वाला डायग्राम बनाना है। ये डायग्राम किसका है, तो जस्ट ये structure of tobacco mosaic virus का है। यहाँ पे हमने कैप्सोमर्स, ये जो छोटे छोटे यूनिट होते हैं उनको कैप्सोमर्स कहते हैं। आप चाहे तो इसकी क्लास भी ले सकते हैं। अगर कोई बच्चा आ, क्या कहते हैं इस सब्जेक्ट की या फिर मैं बोलूँ इस कोर्स की अगर आ, मतलब क्लास लेना चाहता है तो हमारे प्लेलिस्ट में जाकर वो देख सकते हैं हमारे videos को। आपके आपका जो इस सब्जेक्ट से रिलेटेड जितने भी डाउट है सब क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। क्योंकि साथ साथ हमें पढ़ना भी है, क्योंकि आपके जून में एग्जाम्स भी आने वाले हैं और जून में एग्जाम्स के रजिस्ट्रेशन भी कुछ ही समय बाद स्टार्ट भी हो जाएंगे, ठीक है। तो अभी से आप प्रिपेयर करके चलिए, क्योंकि दो तीन महीने निकलने में टाइम नहीं लगेगा और हमें अच्छे से तैयारी करना है। और बाकी आप सभी में से अगर कोई चाहता है कि प्रीवियस ईयर question paper को सॉल्व करें तो प्रीवियस ईयर सॉल्व आपको उसका भी एक प्लेलिस्ट अलग से मिल जाएगा, आप उसे भी जाके सॉल्व करते रहिए ताकि आपका जो प्रिपरेशन है एग्जाम के रिगार्डिंग वो एकदम परफेक्ट हो सके। Then उसके बाद यहाँ पे जो दूसरा क्वेश्चन था कि मैकेनिज्म ऑफ कंजुगेशन है उसको यहाँ पे डिस्क्राइब करना है बैक्टीरिया में। तो then यहाँ पे हमने यहाँ पे छोटा सा आंसर, ज़्यादा बड़ा नहीं क्योंकि पाँच नंबर का है, हमने यहाँ पे लिखने की कोशिश करी है। तो then आप भी इसको लिखेंगे, ठीक है। ये बी का है, ध्यान रखिएगा, ये बी का आंसर है और वो ए का आंसर था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम देखें, यहाँ पे आप इस तरीके से फिगर भी बना सकते हैं इसका, ठीक है। अब बच्चों का डाउट रहता है कि सर डायग्राम बनाना होता है कि नहीं बनाना होता है, तो मैं आप सभी को एक बात क्लियर कर दूं कि जहां पे डायग्राम की रिक्वायरमेंट होगी या फिर अगर आप सामने वाले को समझाने की कोशिश कर रहे हो बट वो समझाने के लिए आपको डायग्राम की आवश्यकता पड़ सकती है, तो then तब आप, आप क्या करोगे, डायग्राम बनाओगे, ठीक है। हो सकता है कि क्वेश्चन में ना लिखा हो डायग्राम बनाना, जैसे कि इसी क्वेश्चन की बात करूं मैं तो इस क्वेश्चन में डायग्राम बनाने को नहीं लिखा है, बट हमने क्यों बनाया डायग्राम, क्योंकि सामने वाले को अगर हमें समझाना है कि भाई ये कंजुगेशन प्रोसेस है, किस तरीके से एक सेल से दूसरे सेल में प्लाज्मिड ट्रांसफर होता है, है ना, जेनेटिक मटेरियल ट्रांसफर होता है, तो then उसको हमें क्या है डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन करके दिखाना जरूरी हो जाता है। तो समझ गए होंगे आप मेरी बात। तो आपको जहां पे लगे जरूरी वहां पे डायग्राम बनाइए, बाकी मैंने अपनी तरफ से डायग्राम बना दिया है, कोशिश करा है कि आप जो ये जो डायग्राम है देख के आप बना सके, अच्छे से कर सके असाइनमेंट को। Then आ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा यहाँ पे, यहाँ पे क्या लिखना है, give an give an exhaustive overview of economic importance of bacteria. यानी ये देखिए कितने कितने नंबर का है, दस नंबर का क्वेश्चन है, दस नंबर का है तो काफी बड़ा लिखना पड़ेगा हमें। तो यहाँ पे आपको इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के बारे में लिखना है बैक्टीरिया के। हमने बहुत सारे इंपॉर्टेंस के बारे में लिखा है, जैसे कि पहला हमने लिखा है uses of bacteria in food factories, कि फूड फैक्ट्रीज में किस तरीके से बैक्टीरिया का यूज किया जाता है, चाहे हम बात करें cheese making, curd making, cream making या किसी भी डेयरी प्रोडक्ट का जो बनाते हैं हम, उसमें किस तरीके से बैक्टीरिया का रोल होता है उसको हमने लिखने की कोशिश करी है। फर्मेंटेशन ऑफ मिल्क, जैसे कि लैक्टोज को लैक्टिक एसिड में हम कन्वर्ट करते हैं, उसके बारे में भी हमने लिखा है। और एक और फर्मेंटेशन प्रोसेस जो आपका क्या कहते हैं, चाइना और जापान में क्या है, फर्मेंटेड मीट हो गया, फिर फिश हो गया, ये सब चीज़ खाते हैं, कंज्यूम करते हैं ना।
तो उसके बारे में भी हमने लिखा है, जैसे कि सॉसेजेस हो गए, हैम्स हो गया, सलामी हो गए, ये कुछ नाम है वहाँ के लोकल नेम्स है। उसके बाद प्रोबायोटिक्स के बारे में भी हमने लिखा है। प्रोबायोटिक्स जो यागोट वगैरह जो होता है आपका, वो भी उसमें भी बैक्टीरिया का, गुड बैक्टीरिया का यूज़ किया जाता है, जिससे कि आपके डाइजेस्टिव एंजाइम्स हो, ये क्या कहते हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम हो, उसको स्ट्रॉन्ग किया जा सके, बैड जो Microbes है उसको किल किया जा सके, आपके बॉडी में से बाहर निकाला जा सके। याकुट करके आपने नाम सुना भी होगा, प्रोडक्ट आता है एक, तो उसमें क्या होता है, जस्ट आपके गुड बैक्टीरियाज को ऐड किया जाता है ताकि वो आपके गट में जाके, या मैं बोलूँ डाइजेस्टिव सिस्टम में जाके बैड Microbes को बाहर कर सके। Then उसके बाद एंटीबायोटिक्स में भी आपका क्या है, बैक्टीरिया का यूज़ किया जाता है। जैसे कि अगर हम कॉमनली एंटीबायोटिक का नाम बताएं जो कि बैक्टीरिया द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है, वो है आपका स्ट्रेप्टोमाइसिन है, ठीक है, जो कि टारगेट करता है अपने पैथोजन को, जो कि उसके जो ग्रोथ है पैथोजन का उसको रोकने का काम करता है। Then उसके बाद बहुत सारी वैक्सीन्स भी हैं जो कि आपके बैक्टीरिया की मदद से बनाई जाती है। यहाँ पे जैसे कि दिख भी रहा होगा यहाँ पे, the use of live bacteria to that immune system response to itself on carried vaccine क्या है, कम component is an attractive vaccine strategy, ठीक है। तो जस्ट हम क्या करते हैं, वही बैक्टीरिया को डाल देते हैं उसकी बॉडी में और देखते हैं कि भैया इम्यून सिस्टम किस तरीके से रिस्पॉन्ड करता है, उसी के अकॉर्डिंग हम क्या है जस्ट अ, अ, मतलब हम मतलब जो वैक्सीन बनाने का प्रोसेस है उसको पूरा करते हैं, है ना। वो जस्ट बैक्टीरिया जब जाता है तो बॉडी के अंदर एंटीबॉडीज जस्ट मिमिक्री करने लगती है उसकी, है ना, एंड then क्या है, वो इन्फेक्शन से लड़ने की एक तरीके से इम्यून सिस्टम प्राप्त कर लेता है। तो यहाँ पे टीबी वैक्सीन हो गया या फिर आपका ट्यूबरक्लोसिस हो गया, है ना, तो इसकी वैक्सीन लगाई जाती हैं या फिर इस पे काम वगैरह भी काफ़ी चल रहा है। तो then इस तरीके से आप कर लेंगे आंसर दूसरे का। और भी है यहाँ पे, जैसे कि एनर्जी प्रोडक्शन में भी काफ़ी ज़्यादा क्या है बैक्टीरिया का यूज़ किया जाता है। जैसे मैथेनोबैक्टीरियम की बात करें, वो बायो वेस्ट को बायोगैस में चेंज करता है, ठीक है, जैसे कि आपका गोबर गैस वगैरह हो गया, है ना, तो बाद में उसका जो प्रोडक्ट बचता है या वेस्ट प्रोडक्ट बचता है उसको एज ए फर्टिलाइजर भी हम यूज़ कर लेते हैं। अब सर बोलोगे आप सभी कि आप तो सर Assignment बता रहे थे, तो आप तो साथ साथ पढ़ाने लगे। तो देखिए मैं आपको छोटी-छोटी बात क्लियर करता चलूँ, आपका क्या हो, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ Assignment आप कॉपी करेंगे, आपका खुद से मेहनत नहीं रहेगा। तो मैं चाहता हूं कि आप इस पूरे वीडियो को देख के थोड़ी बहुत जो लाइनिंग है आप उसको समझ सकें, है ना, आप थोड़ा सा एक तरीके से आपका फ़ायदा हो, है ना, क्योंकि आपका जब फोकस होगा, जब Assignment आप कॉपी कर रहे होगे तो सिर्फ और सिर्फ छापने पे होगा, आप चीज़ों को समझ नहीं पाओगे। और लेकिन अगर आप अभी से समझते हुए चलोगे चीज़ों को तो then आपके एग्जाम्स में आपको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। आप नए बच्चे हो, न्यू न्यू एडमिशन लिया है, आपको किसी भी क्राइटेरिया के बारे में सही से मालूम नहीं है, बट अगर आप सही से आप अपने आप को पंक्चुअल करते हो, रेगुलर करते हो किसी चीज़ को लेकर, तो then आप भी क्या है एक अच्छे स्टूडेंट और अच्छा मार्क्स गेन कर सकते हैं। क्योंकि कॉलेज लाइफ जो आपकी है ओपन वाली खासकर बात करूं तो हम काफ़ी ज़्यादा क्या है अपने डे टू डे रूटीन से पीछे हो जाते हैं। तो हमें डे टू डे रूटीन को छोड़ना नहीं है, हमें साथ साथ पढ़ते रहना है और एक तरीके से जैसे रेगुलर बच्चे पढ़ाई करते हैं बस हमें भी उसी पथ पे या मैं बोलूँ पाथ पे चलना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बायोलॉजिकल कंट्रोल हो गया पेस्ट और डिजीज़ का, वो भी आपका क्या है बैक्टीरिया की हेल्प से हम करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे चाहे तो आप देख के पढ़ भी सकते हैं। उसके बाद क्या है Microbes as bio fertiliser, Microbes का जो है बायो फर्टिलाइजर की तरह हम किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, चाहे कि जैसे कि एजिटोबैक्टर हो गया या फिर एजोस्पिरिलम हो गया, ये सारे लिविंग बैक्टीरिया होते हैं, फ्री लिविंग बैक्टीरिया होते हैं जो कि नाइट्रोजन को एब्जॉर्ब करके जस्ट उसको कन्वर्ट करते हैं किसमें, अमीनो एसिड में कन्वर्ट करते हैं, जो कि पौधे के लिए काफ़ी ज़्यादा जरूरी होता है एक तरीके से, है ना। तो राइजोबियम भी हो गया आपका। तो ये कुछ ऐसे बैक्टीरिया हैं जो कि बायो फर्टिलाइजर की तरह काम करते हैं। बाकी इससे रिलेटेड आपको फुल जानकारी चाहिए तो आप हमारे प्लेलिस्ट पे जाइए और वीडियो को आराम से वॉच करिए ताकि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं। देन क्वेश्चन नंबर थ्री पे देखिए क्या है, डिस्क्राइब करना है morphology and mode of reproduction of Polysiphonia label diagram, ठीक है। तो पॉलीस्फोनिया की मॉर्फोलॉजी हो गई एंड रिप्रोडक्शन ऑफ पॉलीस्फोनिया की और डिस्क्राइब करना है लेवल डायग्राम के साथ। तो यहाँ पे हमने क्या है दस ग्यारह हमने क्या है मॉर्फोलॉजीज को लिख दिया है, जस्ट पॉइंट में लिख दिया कि जिससे कि आपको भी पढ़ने में आसानी हो और टीचर जब चेक करेगा उनको भी समझने में आसानी हो। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो प्लांट बॉडी होती है कैसी होती है, बुश लाइक होती है, जस्ट झाड़ी की तरह, और रेड और डार्क ब्लू में कलर्ड होता है। उसके बाद मल्टी एक्सियल हैबिट में होता है, फ्यू सेंटीमीटर क्या होते हैं, सेवरल इंचेस, मतलब लेंथ जो होती है उनकी काफ़ी इंचेस में होती है, छोटी छोटी लेंथ होती है उनकी। तो ये सारी चीज़ों को आप पढ़िएगा, ठीक है। हम एक एक चीज़ को अभी डिस्क्राइब नहीं कर सकते क्योंकि आपको भी, क्योंकि आप आए हो किसी और काम से और आप किसी और काम में क्या ही लगोगे, है ना। डिटेल वीडियो आपको मिल जाएगा प्लेलिस्ट में। फिर हम वहाँ चलते हैं। नेक्स्ट हमारा देखिए रिप्रोडक्शन है पॉलीस्फोनिया का। पॉलीस्फोनिया का हमने रिप्रोडक्शन को डिफाइन करा है तीनों टाइप्स में, जैसे कि आपका गैमेटोफाइट हो गया, या फिर बात करें कैरपोस्पोरोफाइट हो गया, या फिर टेट्रास्पोरोफाइट हो गया, इन तीनों को हमने डिस्क्राइब करा है। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे सारा चीज़ अच्छे से बताया है मैंने। देन उसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर आ जाता है। ये देखिए यहाँ पे आपके कुछ डायग्राम है, डायग्राम जस्ट मैंने बुक से ही उठा के यहाँ पे डाल दिए हैं। तो आपको सारे डायग्राम्स को बनाना है जिसके इसके जितने भी पार्ट्स हैं उनको अच्छे से आ, आ, क्या हो जाएगा, डिफाइन हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे आपका ए हो गया ये, और नीचे बी हो गया, उसके बाद आपका यहाँ पे ये सी वाला पार्ट है, ठीक है। तो ये सारा आप बना देंगे तो देन आपका क्या हो जाएगा, बढ़िया क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पे हम आ जाते हैं नेक्स्ट फोर्थ पे। तो देखिए क्या है कि आप चाहे तो रोक रोक के भी लिख सकते हैं इसको, वीडियो को पॉज करिए, देन उसके बाद लिखिए, देन वीडियो को पॉज करिए, देन उसके बाद आप लिख सकते हैं। बाकी इससे जुड़ी जो Pdf है, या मैं बात करूं क्या कहते हैं पीपीटी है इसको हम प्रोवाइड करा देंगे जब हमारा नेक्स्ट पार्ट अपलोड होगा, ठीक है। आपको कहाँ मिलेगा, तो आपको बायो लेक्चरर में मिलने वाला है, at the rate bio lecturer Telegram channel पे हमारे। Then उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, यहाँ पे क्या है, ब्लू ग्रीन Algae जो है, जो मेजर सोर्स ऑफ फर्टिलाइजर होता है आपका, बायो फर्टिलाइजर होता है, उसके बारे में शॉर्ट नोट लिखना है। तो शॉर्ट नोट हमने यहाँ पे लिख दिया है, चाहे साइनोबैक्टीरिया कहें चाहे ब्लू ग्रीन Algae कहें, ये एक ही चीज़ है, है ना। साइनोबैक्टीरिया में ही आपका ये ब्लू ग्रीन Algae आते हैं, उसका नेम आपके बहुत सारे डिफ-, अ, मतलब डिराइव होते हैं। यहाँ पे देखिए क्या है, ये क्या करते हैं, फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया होते हैं जो नाइट्रोजन को फिक्स करने का काम करते हैं, और ये कैसे एरोबिक कंडीशन में भी रह लेते हैं इसके सेल्स को, है ना। और उसमें हेट्रोसिस्ट होता है, हेट्रोसिस्ट ही, अ, जो उसका जो सेल होता है बीच में होता है हेट्रोसिस्ट, जो कि जस्ट नाइट्रोजन को फिक्स करने का काम करता है। और जैसे कि आपका किसमें कन्वर्ट करता है नाइट्रोजन गैस को, तो अमोनिया हो गया, नाइट्रेट हो गया, नाइट्राइट्स हो गया, इनमें कन्वर्ट करने का काम करता है, है ना। और वो एब्जॉर्ब क्या है, प्लांट के द्वारा कन्वर्ट, एब्जॉर्ब किया जाता है, then plant उसे क्या है, प्रोटीन न्यूक्लिक एसिड में कन्वर्ट कर देता है। और ये जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन है, अ, ये क्या है, रीडली अवेलेबल आपको नहीं मिलेगा, तो then उससे क्या है, ये जो ब्लू ग्रीन Algae है वो जस्ट हम उसको फर्टिलाइजर, बायो फर्टिलाइजर की तरह भी यूज करते हैं, है ना। जैसे कि आपके चावल के खेत वगैरह हो गए, उनमें हम यूज करते हैं। कुछ नाम है ब्लू ग्रीन Algae के, एनाबेना एंड नॉस्टॉक हो गया आपका, है ना। ये जस्ट एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स करने में काफी ज्यादा हेल्प करते हैं। तो ये आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा पहले वाले का, ए पार्ट का। तो then उसके बाद आपका जो बी है, यहाँ पे आपको क्या है, बेसिडियोकार्प और एग्रिकस जो है, मतलब बेसिडियोकार्प ऑफ एग्रिकस, जैसे आपके मशरूम जो होते हैं ना, आ, हाँ बिल्कुल वही कॉमनली मशरूम जो होते हैं, यहाँ पे आपको वेल डायग्राम के साथ, लेवल डायग्राम के साथ डिस्क्राइब करना है उसके स्ट्रक्चर को। तो यहाँ पे हमने डिफाइन करा है, यहाँ पे देख सकते हैं स्ट्रक्चर ऑफ एग्रिकस। तो ये एग्रिकस का यहाँ पे स्ट्रक्चर जो है दो पार्ट में, वेजिटेटिव माइसिलियम हो गया या फ्रूट बॉडी या फिर बेसिडियोकार्प जिसे कहते हैं हम। तो यहाँ पे हमने जिसे जैसे कि सॉइल में जब लग होता है ना, तो जस्ट वो यंग स्टेज एडेबल होता है मशरूम, मतलब मशरूम वाले स्टेट पे। माइसिलियम तो जस्ट उसका एक यूनिट पार्ट हो गया, यहाँ पे हमने माइसिलियम को ड्रॉ करा है, है ना, ये माइसिलियम हमने ड्रॉ करा है। ये मोनोकैरियोटिक हो गया, ए वाला मोनोकैरियोटिक हो गया, डाइकैरियोटिक हो गया। इसमें आप देख रहे होंगे एक सेल में क्या है, दो दो आपके न्यूक्लियस देखने को मिल रहे हैं, है ना। तो यहाँ पे आपके इस तरीके से स्ट्रक्चर देखने को मिलेंगे। Then उसके बाद वेजिटेटिव माइसिलियम में भी आपके तीन तरह के माइसिलियम होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी माइसिलियम। इन तीनों को हमने डिस्क्राइब करा है नीचे में, आप चाहे तो कर सकते हैं। आंसर आपको मिल गया यहाँ पे बी का। Then आ जाते हैं हम लास्ट क्वेश्चन में, पार्ट वन के लास्ट क्वेश्चन में। Assignment आपका यहाँ ओवर नहीं होता है, Assignment आपका नेक्स्ट पार्ट में भी होगा, जो कि हम आपके लिए जल्द वीडियो लाएंगे, उसमें आप देखिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पांचवा क्वेश्चन जो है, यहाँ पे ब्रायोफाइट्स जो है इंडिकेटर क्या, क्या है, serve as a indicator of pH and pollution, ठीक है। या तो वो पीएच के बारे में बताता है कि भाई किसी एरिया में एसिडिटी या बेसिसिटी बढ़ रही है, तो उसको जस्ट बता देता है आपका ब्रायोफाइट, या पॉल्यूशन इंडिकेटर का भी ये कभी-कभी काम करता है। तो यहाँ पे मैंने लिखा है ये ब्रायोफाइट्स के ऊपर जो एक प्रोटेक्टिव लेयर जो होती है क्यूटिकल की, उसमें प्रेजेंट नहीं होती है, काफ़ी एक्सट्रीमली होता है, मतलब एक्सट्रीमली सेंसिटिव होता है, जिसके कारण जो पॉल्यूशन जो होता है ना उसका इमीडिएट रिस्पॉन्स दिखाता है, एनवायरनमेंट में इमीडिएट रिस्पॉन्स देता है एक तरीके से, और जस्ट इसको हम क्या है इंडिकेटर की तरह यूज भी करते हैं, ठीक है। पॉल्यूशन जो है इसमें जो सेंसिटिव स्पीसीज होने के कारण जस्ट वो इंडिकेट करता है low level of air pollution. मान लीजिए कि कभी एयर पॉल्यूशन जो आई ए क्यू आई लेवल जिसे हम कहते हैं वो काफ़ी कम हो जाता है, मतलब बहुत ही बदतर हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाता है, तो देन उसके बाद वो क्या है उसके अकॉर्डिंग वो रिस्पॉन्स दिखाने लगते हैं। डेजर्ट में भी जैसे कि मॉस हो, मॉस डेजर्ट हो गया है ना, ये जस्ट बताते एयर पॉल्यूशन है किसी एरिया में या नहीं है। तो और भी बहुत सारे हैं यहाँ पे, बहुत सारे जो ऐसे मेटलर्जिक आपके वर्क्स हो गए जहाँ पे हैवी मेटल्स का काफ़ी ज़्यादा यूज होता है, जैसे lead, chromium, copper, cadmium, nickel and vanadium, है ना, वहाँ पे भी आपके जो है ये जस्ट बताने की कोशिश करते हैं, ये जस्ट रिस्पॉन्स दिखाते हैं। लार्ज सिटीज़ में जो पानी में बहा दी जाते हैं ना ये सारी चीज़ें, तो उसमें भी ये क्या है जस्ट एल्गल ब्लूम कहते हैं जैसे, नहीं एल्गल ब्लूम नहीं, अ, तो जस्ट वो ब्रायोफाइट्स काफ़ी ज़्यादा उधर ग्रो कर जाते हैं, कलर वगैरह भी चेंज हो जाता है उनमें, बहुत सारे इंडिकेटर हैं। तो ये बायो इंडिकेटर वाटर पॉल्यूशन को भी बताते हैं, रेडियो एक्टिव सीजियम सीजियम को भी बताते हैं, देन बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे पीएच लेवल को भी बताने का काम करते हैं। देन उसके बाद टेरिडोफाइट और ब्रायोफाइट में डिफरेंस लिखना है, डिस्कस करना है, इसमें भी आपको पाँच नंबर मिलेगा, इसमें भी आपको पाँच नंबर मिलेगा, इसमें भी पाँच नंबर मिलेगा, तो पाँच नंबर वाला ये भी आपका। तो यहाँ पे हमने डेफिनेशन के आधार पर अगर ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट को डिफरेंशिएट करोगे तो देखिए क्या है, bryophytes are embryophytes that do not possess the true vascular tissues, ठीक है, इनके पास ट्रू वास्कुलर टिश्यूज नहीं होता है, इसलिए थोड़े प्लांट से, ट्रू प्लांट से थोड़े से अलग होते हैं ये। देन उसके बाद टेरिडोफाइट जो है यहाँ पे क्या लिखा है, ये क्या होता है, इसमें वस्कुलर प्लांट होते हैं ये, और ये रिप्रोड्यूस किसके थ्रू करते हैं, वया स्पोर, स्पोर के थ्रू करते हैं। हैबिटेट के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो ये क्या है, ब्रायोफाइट्स मॉइस्ट एरिया या फिर सैडी प्लेसेस में रहते हैं, लेकिन टेरिडोफाइट्स की बात करें ये टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट में प्रेजेंट होते हैं, है ना। ब्रायोफाइट्स को हम क्या कहते हैं, इसमें हम प्लांट्स का एम्फीबियन भी कहते हैं, ठीक है, प्लांट का एम्फीबियन भी कहते हैं हमने। ब्रायोफाइट जो है ये नॉन वास्कुलर प्लांट होता है, और टेरिडोफाइट जो है आपका, इन्हें हम क्रिप्टोगैमस भी कहते हैं। देन उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आप नेक्स्ट पेज पे, बदल जाओ भाई, बदल जाओ, बदल नहीं रहा है। देन आ जाते हैं हम नेक्स्ट पेज पे। तो नेक्स्ट पेज पे आपका जो बचा कुछ आंसर है, गैमेटोफाइट स्पोरोफाइट के बेसिस पे हमने डिफ्रेंशिएट करा है, फिर स्पोरोफाइट के बेसिस पे हमने डिफ्रेंशिएट करा है, प्लांट बॉडी किस तरीके से उनमें होती है उसके बेसिस पे भी डिफ्रेंशिएट करा है, है ना। देन उसके बाद ये क्या है, vascular tissue, vascular tissue are absent in bryophyte, absent होता है, और टेरिडोफाइट्स में वास्कुलर टिश्यूज प्रेजेंट होता है, जैसे कि जाइलम फ्लोएम हो गया आपका, यहाँ पे प्रेजेंट होता है ब्रायोफाइट्स वगैरह। तो देन यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स भी लिखे हमने, जैसे कि आपका ब्रायोफाइट्स में हॉर्नवॉर्ट, लिवरवॉर्ट्स एंड मॉसेज हो गए एग्जांपल्स में, एंड इसमें क्या हो गया, टेरिडोफाइट्स में फर्न हो गया, हॉर्सटेल हो गया, स्पाइक मॉसेज हो गया, क्लब क्लब मॉसेज हो गया, तो बहुत कुछ एग्जाम्पल्स हमने लिखे हैं।
इतना कर दीजिए, Part 1 आपका पूरा हो जाएगा। Part 1 हम जल्दी लाने की कोशिश करेंगे। तो I hope so आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आप सभी के जो Assignment में जितने भी मतलब क्वेश्चन है, पाँच, पाँच अभी, अभी के लिए पाँच सिर्फ जो क्वेश्चन है उनके आंसर्स आप सभी को मिल गए होंगे। तो thank you for watching. Video अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करें बिना मत जाइए, जो आप हमारे नए व्यूवर्स यहाँ पे अभी देख रहे हैं, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिए साथ साथ, ताकि हमारे videos की जो नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। और जिन्हें क्वेरी हो वो कमेंट कर सकते हैं, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो मिलते हैं इसी वीडियो के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।